हेलो फ्रेंज आपका मेरे चैनल सूपर क्रेटीव वर्ल्ड एट होम में स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं आज हमारे मानने परधान मंत्री जी ने कोरोना वाइरस से बचने के लिए लोकडाउन को 3 माए तक बढ़ा दिया है ताकि सब लोग अपने घरों में सुरक्षित रह सकें पर अब सबसे बड़ा कोश्यन ही आता है कि हम इस लोकडाउन में घर में करें तो क्या करें तो आज मैं आपको यहां ऐसे 6 बाते बताऊंगी जिनको फोलो करने से आप अपने टाइम को काफी अच्छी रह सदप्योग कर सकते हैं क्योंकि ऐसा टाइम हमें पहली बार मिला है जब हम सब अपने घरों में हैं और इस टाइम हमें सिर्फ सोने में या टीवी देखने में वेस्ट नहीं करना चाहिए इसका हमें सदप्योग करना चाहिए आईए बताते हैं इस लोकडाउन के दोरान हमें अपने स्कूल फ्रेंड्स, कॉलिज फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव जिन से हम बात करना चाहते तो हैं पर अपने बीजी शेड्डूल के कारण बात नहीं कर पाते हैं ऐसे हमें अपने मितरों से, phone से, video से और chatting के माध्यम से connect होना चाहिए इससे हमारी social connectivity बढ़ेगी हमें अपने घरों में भी अपने parents से, अपने grandparents से, अपने बच्चों से बाते करनी चाहिए और सबसे connect रहना चाहिए जो हम पहले busy schedule के कारण नहीं कर पाते हैं इस समय हमें खुद को फिट रखना चाहिए, जिससे हम स्ट्रॉंग बन सके, इस समय हमारा स्ट्रॉंग रहना बहुत अवर्शक है, हमें अपने घर पर एक्सर्साइज, योगा, पुश अप्स, प्रानाया, मेडिटेशन, जो भी आपको आता हो, जरूर करना चाहिए, और अगर आपको नहीं भी आता है, तो आप अपने इंटरनेट माध्यम से नई चीजे सीख सकते हैं, और इनको कर सकते हैं, क्यूंकि इनको करने से हमारी इम्मुनिटी स्ट्रॉंग होती है, प्रानायाम करने से भी हमारी इम्मुनिटी बहुत स्ट्रॉंग होती है, meditation से हमारा mind काम रहता है क्योंकि हमारे mind में हजारो तरह की tensions चल रही हैं जिससे हमें meditation जरू करना चाहिए और अपने mind को शान रखना चाहिए जिससे हम coronavirus के संक्रमन से खुद को बचा सकें और इस समय में हम खुद को और अपने परिवार को सुरक्षित लग सकें इसलिए हमें exercise प्रानायाम, meditation सब जरूर करना चाहिए और अपने family members बड़ों को बड़े बुड़ों को हमारे घर में जा हमारे parents होते हैं, grandparents होते हैं और अपने बच्चों को जरूर करना चाहिए क्योंकि बड़ों की और बच्चों की immunity बहुत रीख होती है तो ये आप उन्हें जरूर कराए धर्ड तिंग, do your passion आपका जो भी passion था जिसको आप time की कमी के कारण नहीं कर सके अब आपको वह जरूर करना चाहिए जैसे अगर आपको English speaking सीखना था तो आप वह सीख सकते हैं आपको painting करना था तो आप painting कर सकते हैं और आपने बच्चों को सिखा सकते हैं आपको dance करना पसंद है तो आप daily dance की practice कर सकते हैं आपको singing करना पसंद है तो आप singing कर सकते हैं या आपका जो भी passion हो आप उसे जरूर कर सकते हैं अगर आपके पास कोई musical instruments हो जिसनको आपको सीखना था पर आप पहले सीख नहीं पाई तो अब आप internet की मार्टियम से भी उनको सीख सकते हैं जैसे गिटार, harmonium, flute, तबला अगर आपको एक्टिंग करना सीखना था तो आप अप घर में रहकर एक्टिंग करना की practice भी कर सकते है इस टाइम आप अपने बच्चों के साथ, अपने पैरेंट्स के साथ ही indoor games खेलें हमें बाहर जाकर game बिल्कुल नहीं खेलना है क्योंकि हमें social distancing का भी पालन करना है आप घर पर ही लूडो, chess, केरम, cars, table tennis और बहुत सार indoor games खेल सकते हैं और अपने बच्चे को भी नए गेम सि और अपना time को अपने बच्चों के साथ अच्छे से fun के साथ व्यतीत कर सकते हैं इस समय हमें अपने इसकिल को भी डवलप करना चाहिए आप जिस किसी भी शेत्र में कारे रत हों चाहें आप उसमें strong हो यह तोड़े कमजोर हैं आपको अपने इसकिल को और डवलप करना चा हैं तो आप अपने अंदर नए इसकिल भी डवलप कर सकते हैं जो future में आपके काम आएं जिससे जब लोगडॉल खुनने के बाद आप अपने ओफिस या जिस किसी भी कारे शेत्र में कारे रत हों उसमें जाएं तो आप खुद को ज्यादा proud फिल कर सकें six thing gain knowledge आपको इस समय अपनी knowledge को enhance करना चाहिए क्योंकि हम अपने busy schedule में अलग-अलग फिल्ड में knowledge gain तो करना चाहते हैं पर lack of time की वज़े से नहीं कर पाते हैं आपको politics में environment में science में history में spiritual में जिसमें भी आपका interest हो जिस किसे भी फिल्ड में आपको लगता है कि मुझे इस फिल्ड की knowledge होने चाहिए आप उसमें knowledge जरूर gain करें और अपने बच्चों को भी history spiritual चाहे आप किसे भी religion से हो knowledge जरूर दें उन्हें अपनी spiritual के बारे में अपनी history के बारे में जरूर बताएं अगर आपको मेरी बाते अच्छी लगी हो तो प्लीज इनको फॉलो कीजिए और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे लाइक कीजिए और मेरी नई वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थेंक यू सो मॉच